नमस्कार दोस्तों, हेमंत एलपी यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम संस्कृत प्रत्यय के बारे में पढ़ेंगे। अब यह संस्कृत प्रत्यय आपके CTET के एग्ज़ाम में भी आता है, यह आपके UPTET के भी एग्ज़ाम में आता है और यह आपके SUPER TET में भी आता है। इसके अलावा कहीं पर भी यह आए, चाहे केवीएस हो या कोई और एग्ज़ाम हो, सब में यह संस्कृत प्रत्यय काम करेगा। दोस्तों देखिए, क्लास में हम लोग इस संस्कृत प्रत्यय को एकदम नियमबद्ध तरीके से पढ़ेंगे, लेकिन CTET में या UPTET में केवल कोई शब्द दे देगा और पूछेगा कि इसमें किस प्रत्यय का प्रयोग हुआ है, जिसमें से सबसे पहला प्रत्यय हम लोग पढ़ेंगे ल्यप प्रत्यय। सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला प्रत्यय आपका है ल्यप प्रत्यय। देखिए दोस्तों, अगर ल्यप का मतलब आपसे पूछे तो ल्यप का मतलब होता है करके, ठीक है। आप इसको दो तरीके से याद कर सकते हैं। पहला तरीका ये याद कर सकते हैं कि जो ल्यप प्रत्यय है वह उपसर्ग वाला प्रत्यय है, मतलब इसमें उपसर्ग लगा होगा और आपको पता है कि उपसर्ग जो होता है शब्दों के शुरू में लगता है। इसके बाद आप देखेंगे कि लास्ट में, यानी एकदम अंत में इस शब्द के या शेष बचता है, ठीक है। क्या बचता है? या शेष बचता है। अब हम ल्यप प्रत्यय के कुछ उदाहरण देखते हैं। ल्यप प्रत्यय के कुछ उदाहरण देखते हैं। देखिए, आपके CTET में आया हुआ क्वेश्चन है विज्ञान, विज्ञाय। क्या है? विज्ञाय, ठीक। तो यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे बी उपसर्ग है और अंतिम में या है, तो अगर उपसर्ग और अंतिम में या वाला कोई शब्द मिलता है, कोई भी शब्द, तो आप समझ जाएंगे कि वहाँ पे कौन सा प्रत्यय है, ल्यप प्रत्यय है। जैसे और उदाहरण हम लोग देखते हैं, जैसे अब आप देखेंगे प्र उपसर्ग से, प्र उपसर्ग है, हस धातु है और ल्यप प्रत्यय है। जैसे आपको हमने बता दिया कि प्र आपका उपसर्ग हो गया, हस आपका धातु हो गया और ल्यप आपका प्रत्यय हो गया। ठीक, तो आपको बताया गया है कि ल्यप प्रत्यय में यह शेष बचता है, बाकी हस धातु वैसे का वैसे रहेगा और प्र उपसर्ग वैसे का वैसे रहेगा। अगर आप मिलाएंगे तो प्र, ह, आधा सा और यह। अगर यह उदाहरण कहीं पर भी दिया है तो आप कहेंगे कि यह ल्यप प्रत्यय है, क्योंकि इसमें प्र उपसर्ग है और यह शेष बचा है। ठीक, मतलब शुरू में अगर उपसर्ग हो और अंतिम में यह हो तो आपको सोचना विचारना नहीं है, वह कौन सा प्रत्यय हो जाएगा, ल्यप प्रत्यय हो जाएगा। तो विज्ञाय भी आपका क्या हो गया, ल्यप प्रत्यय, और प्रहस्य भी आपका क्या हो गया, ल्यप प्रत्यय। अब देखिए कहीं पर भी, कहीं पर भी मान लीजिए सम उपसर्ग है, सम उपसर्ग है, ठीक है, और यहाँ पे आप आपका धातु हो गया और ल्यप प्रत्यय हो गया। तो देखिए ल्यप का यह शेष बचेगा, आप वैसे ही रहेगा और सम वैसे ही रहेगा। ठीक, तो आप क्या करेंगे, स है और मा है, तो सम को इस तरह से भी आप लिख सकते हैं। ठीक, या यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट देखिए दूसरा हो जाएगा, यहाँ पे ये आ इसमें आके मिल जाएगा, ये होगा स, ये होगा मा और आधा पा और यह समाप्य हो जाएगा। ठीक, समाप्य में आपको समझना होगा, आपको कैसे देगा, देगा समाप्य में कौन सा उपसर्ग है, कौन सा प्रत्यय है, तो आप बताएंगे कि इसमें सम उपसर्ग लगा है और यह अंतिम वर्ण है, तो जिसमें शुरू में उपसर्ग और अंतिम में यह बच रहा है वह कौन सा प्रत्यय होगा, ल्यप प्रत्यय होगा। ठीक है, ऐसे ही कहीं पर अगर लिखा है परित्यज्य, तो देखिए परित्यज्य लिखा है तो परि यहाँ पे क्या है, उपसर्ग है और अंतिम में क्या बच रहा है, यह। आपको तुरंत जान जाना है कि परित्यज्य का मतलब है ल्यप प्रत्यय। ठीक है, अगर आपको कहीं पे लिखा मिलता है उप कृत्य, तो यहाँ पे आपको जान जाना है उप उपसर्ग है और यह अंतिम में शेष बच रहा है, तो क्या हो जाएगा, उपकृत्य का मतलब हो गया ल्यप प्रत्यय। अर्थात आप कह सकते हैं कि ऐसा प्रत्यय जिसमें धातु से पहले उपसर्ग का प्रयोग आवश्यक है, उसे आप कौन सा प्रत्यय कहेंगे? ल्यप प्रत्यय कहेंगे। ठीक है, इसके बाद दोस्तों अगले प्रत्यय पे हम आ जाते हैं, जिस प्रत्यय को हम कहेंगे, जिस प्रत्यय को हम कहेंगे तुमुन प्रत्यय। कौन सा प्रत्यय? तुमुन प्रत्यय। तो अगला प्रत्यय है तुमुन, तुमुन प्रत्यय। ठीक है, तुमुन प्रत्यय को हम कैसे याद रख सकते हैं? देखिए, तुमुन प्रत्यय में तुम शेष बचता है, यानी अंतिम में आपको क्या मिलेगा? तुम मिलेगा। आपसे पूछेगा कि निम्न में से कौन सा तुमुन प्रत्यय है, तो आपको देखना होगा कि अंत में जिसमें तुम रहेगा उसी को क्या कहेंगे हम? तुमुन प्रत्यय कहेंगे। ठीक है, जैसे, जैसे अगर कहीं पे लिखा है चली तुम, अगर कहीं पे लिखा है चली तुम, ठीक है, तो देखिए आपको अंत में क्या दिखाई दे रहा है? तुम दिखाई दे रहा है। जब तुम दिखाई दे रहा है तो इसका मतलब यहाँ पे कौन सा प्रत्यय है? तुमुन प्रत्यय। दूसरा देखिए, अगर लिखा है धावि तुम, धावि तुम, तो यहाँ पे भी देखिए तुम दिखाई दे रहा है, तो कौन सा प्रत्यय है? तुमुन प्रत्यय। अगर आपको कहीं पे दिखाई दे रहा है कर तुम, तो यहाँ पर भी आप देखेंगे तो तुम प्रत्यय है, क्योंकि तुम शेष बच रहा है। ऐसे आप देखेंगे नंतुम, तो यहाँ पर भी आपको देखना है कि तुम बच रहा है। ठीक, ऐसे ही आपको देखना है गंतुम, तो गंतुम में भी लास्ट में क्या बच रहा है? तुम बच रहा है। अगर आपको देखना है भ्रमितुम, तो इसमें भी लास्ट में क्या बच रहा है? तुम बच रहा है। ठीक है, ऐसे अगर पातुम दिखाई दे रहा है तो यहाँ पर भी लास्ट में क्या बच रहा है? तुम बच रहा है। तो ये सारे के सारे जो प्रत्यय हैं तुमुन प्रत्यय हैं। एक और इम्पोर्टेंट है, जैसे देखिए आप दृश्य है, ठीक है, दृश्य में अगर तुमुन प्रत्यय जोड़ा जाए, दृश्य में अगर तुमुन प्रत्यय जोड़ा जाए तो दोस्तों देखिए थोड़ा सा चेंजिंग होता है। ठीक है, ये हो जाएगा द्रष्टुम, क्या हो जाएगा? द्रष्टुम। ठीक, तो कभी-कभी जहाँ पे त है, कभी-कभी जहाँ पे त है, तुम के जगह पे आपको टुम मिलेगा। अगर टुम भी मिल रहा है तब भी वो तुमुन प्रत्यय है। जैसे एक और उदाहरण है कृष धन तुमुन, तो तुमुन का तुम शेष बचेगा और कृष का क्या हो जाएगा? ऐसे कृष क्या हो जाएगा? क्रिष्टुम। तो तुम भी बचेगा तब भी और तुम भी बचेगा तब भी। आपको ध्यान देना है कि कौन सा प्रत्यय होगा, तुमुन प्रत्यय होगा। ठीक है, आगे हम लोग चलते हैं। तुमुन प्रत्यय के बाद हम देखेंगे अत्वा प्रत्यय। कौन सा प्रत्यय? इसे हम अत्वा प्रत्यय कहेंगे। आधा का फिर आधा ता और वा, अत्वा प्रत्यय। ठीक, अभी हम लोग पढ़े तुमुन प्रत्यय। तुमुन का मतलब होता है चाहिए। अब पढ़ रहे हैं हम अत्वा प्रत्यय, और अत्वा का मतलब होता है करके। ठीक, अत्वा प्रत्यय में हमें पता होना चाहिए कि इसमें शेष बचेगा त्वा, यानी ये जो लास्ट के त्वा है यही त्वा बचेगा शेष। तुमुन का तुम बचता था और अत्वा का त्वा बचेगा। जैसे कहीं पर भी लिखा है चलित्वा, चलित्वा, चलित्वा में बताइए दोस्तों यहाँ पे क्या है? त्वा। अगर त्वा है तो उस प्रत्यय का नाम अत्वा है। ठीक है, अगर कहीं पे लिखा है गत्वा, तो गत्वा में बताइए क्या लिखा है? त्वा, तो गत्वा भी है क्या? अत्वा प्रत्यय। ठीक है, कहीं पे लिखा है चित्वा, तो चित्वा में लास्ट में आधा ता और वा, तो आधा ता और वा अगर कहीं पर भी है तो वह अत्वा प्रत्यय है। एक बहुत इंपॉर्टेंट देखिए, अगर दृश्य त्वा लिखा है, ठीक, अभी हमने बताया था कि दृश्य वाले में यहाँ पे टा हो जाता है, दृश्य वाले में यहाँ पे क्या हो जाता है? टा हो जाता है। तो दृष्टवा, अगर त्वा है तब भी सही है और अगर ट्वा है तब भी सही है। ऐसे दृश्य और कृष वाले में चेंज होता है तो कृष्टवा हो जाएगा। ठीक, तो आपको देखना है कि जैसे त्वा होता है वैसे ही ट्वा भी होता है। तो ये दोनों अगर किसी के अंत में आते हैं तो आपका कौन सा प्रत्यय हो जाता है? अत्वा प्रत्यय हो जाता है। अगला प्रत्यय हम देखेंगे। अगले प्रत्यय को हम अत प्रत्यय कहते हैं। कौन सा प्रत्यय कहते हैं? अत प्रत्यय कहते हैं। अत प्रत्यय भूतकालिक कर्मवाच्य में यूज होता है और अत प्रत्यय में आपको ध्यान देना है कि आपका अंत में अंत में जैसे यहाँ पे देखिए ऐसे क लिखा है, फिर ऐसे त लिखा है ना, तो अगर इस क को हम कत में से क को मिटा दें, क को हम क्या करें, मिटा दे रहे हैं, आधे क को हम मिटा दे रहे हैं तो क्या बच रहा है, ता बच रहा है। और इसी ता पे हम लगा दें क्या, विसर्ग। यानी जिस भी प्रत्यय में अंत में तह हो, अंत में क्या हो, तह हो, तो उसे आप क्या कहेंगे, उसे आप कहेंगे अत प्रत्यय। अब फिर देखिए, फिर देखिए प्रत्यय का नाम क्या है, कत प्रत्यय। तो फिर एक बार हम इस क को क्या कर रहे हैं, मिटा दे रहे हैं। मिटाने के बाद कुछ नहीं करना है, एक लाइन खींच देना है, तो क्या हो जाएगा, ता। फिर देखिए हम लिख रहे हैं कत प्रत्यय, और फिर एक बार हम क्या कर रहे हैं, इस का को क्या कर रहे हैं, मिटा दे रहे हैं और यहाँ पे लिख दे रहे हैं मा। ठीक, यानी कि अगर अंत में तह बच रहा है तब भी आपका क्या होगा, अत प्रत्यय होगा। अंत में ता बच रहा है तब भी अत प्रत्यय होगा, और अंत में तम बच रहा है तब भी अत प्रत्यय होगा। बस अंतर ये है कि यहाँ पे जो तह बचेगा वो पुल्लिंग में बचेगा, जो ता बचेगा वो स्त्रीलिंग में बचेगा, और जो तम बचेगा वो आपका नपुंसक लिंग में बचेगा। तो आपके CTET के एग्जाम में यहाँ से भी क्वेश्चन आया और यहाँ से भी क्वेश्चन आया, तो आपको ध्यान देना है कि तह और ता कहीं पर भी आया तो आपको समझ जाना है कि वहाँ पे कौन सा प्रत्यय होगा, अत प्रत्यय होगा। ठीक है, चलिए उदाहरण देखते हैं हम लोग। उदाहरण नंबर एक अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे पहला उदाहरण है, अगर कहीं पे चलितः लिखा है, चलितः, बताइए अंत में क्या है, अंत में है तह। कहीं पर भी तह आपको मिल रहा है तो आपका वो कौन सा प्रत्यय होगा, अत प्रत्यय। अब इसी चलितः के जगह आपको मिल सकता है चलिता। क्या मिल सकता है, चलिता। तो देखिए चलिता में क्या मिला, ता। ता मिला मतलब स्त्रीलिंग बन गया। ठीक है, चल का पुल्लिंग चलिता है और चल का स्त्रीलिंग चलिता है, तो चलिता में भी अत प्रत्यय है। ऐसे ही अगर लिखा है चलितम, चलितम, तो यहाँ पे देखिए आपको अंतिम में क्या मिल रहा है, तम मिल रहा है, यानी नपुंसक लिंग बन गया। तो कहीं पर भी अंत में तह मिले, ता मिले और तम मिले तो आपको समझ जाना है कि वहाँ पे कौन सा प्रत्यय होगा, अत प्रत्यय होगा। ऐसे ही अगला हम लोग देखते हैं, कहीं पर भी लिखा है भ्रमितः, कहीं पर भी लिखा है भ्रमिता और कहीं पर भी लिखा है भ्रमितम, तो आपको समझ जाना है कि यहाँ पे तह शेष बच रहा है, अत प्रत्यय है, यहाँ पे ता बच रहा है, अत प्रत्यय है, यहाँ पे तम बच रहा है, यानी अत प्रत्यय है। ठीक है, इसके बाद देखिए अगर कहीं पे नतः बच रहा है, कहीं पे नता बच रहा है और कहीं पे नतम बच रहा है, तो आपको जान जाना है कि यहाँ पे तह बच रहा है, यहाँ पे ता बच रहा है और यहाँ पे तम बच रहा है, तो यह भी अत प्रत्यय है। फिर देखिए एक बार इम्पोर्टेंट जो दृश्य वाला है, तो देखिए दृश्य में क्या बचेगा, दृष्टः हो जाएगा। अब देखिए दृष्टः का मतलब यहाँ पे क्या हो गया, टह हो गया। जहाँ पे तह था वहाँ पे टह हो गया। तो आपको ध्यान देना है कि जहाँ पे तह है वहाँ पे टह भी आ सकता है। ऐसे ही यहाँ पे दृष्टा हो जाएगा और यहाँ पे दृष्टम हो जाएगा। तो यहाँ पे जहाँ जहाँ ता था वहाँ वहाँ टा हो जाएगा। कब? जब दृश्य वाला आएगा और कृष वाला आएगा, तो दृश्य और कृष में बदल के टा हो जाएगा। ठीक है, तो इन चीज़ों को अगर आप देखेंगे तो कत प्रत्यय अपने आप आप आराम से कर लें। ठीक है, इसके बाद अगला प्रत्यय हम लोग देखेंगे। अगले प्रत्यय का नाम दोस्तों है स्रति प्रत्यय। कौन सा प्रत्यय? स्रति प्रत्यय। देखिए स्रति प्रत्यय का मतलब है कि इसमें अंत में आपको मिलेगा अन, अंति और अत। जैसे अगर मान लीजिए कहीं पे है चलन, क्या लिखा है? चलन। कहीं पे लिखा है चलंती और कहीं पे लिखा है चलत।
बताइए, यहाँ पे चल को निकाल दे तो अन है कि नहीं है? है। अन है तो श्रुति प्रत्यय। यहाँ अंति है कि नहीं है? है। यहाँ पे अत है कि नहीं है? है। तो चलन चलंती चलत टाइप कुछ भी आए तो उसे आप कहेंगे श्रुति प्रत्यय। ऐसे ही अगर भ्रमण भ्रमंती भ्रमत आए तो उसे आप कहेंगे श्रुति प्रत्यय। लेकिन यही अगर दृश्य प्रत्यय में आ गया तो दृश्य में दृश्यन, दृश्यन जहाँ पे होता है वहाँ पे हो जाएगा पश्यन, पश्यंती और पश्यत। तो फिर आप पकड़ लेंगे भाई अन है, अंति है और अथ है तो कौन सा प्रत्यय हो जाएगा? श्रुति प्रत्यय हो जाएगा। अगला हम लोग देखते हैं, अगले प्रत्यय का नाम है अतवतु प्रत्यय। ठीक है, क्या है? अतवतु, या इसी को हम लोग कतवतु प्रत्यय भी कह सकते हैं। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रत्यय है। जितने भी प्रत्यय आपको मैं बता रहा हूँ सब में CTET में क्वेश्चन आया है और सब में UPTET में भी क्वेश्चन आया है। तो देखिए कतवतु को आप देखेंगे तो यहाँ पे देखिए है बचेगा आपका त से देखेंगे और त और व तो रहेगा ही, त वा और न, क्या हो जाएगा? तवान और तवती और तवत, ठीक, तवत। तो आपको केवल यहाँ पे याद रखना है तवान वाला, क्योंकि जब भी आपके एग्जाम में आया है ये पुल्लिंग में तवान बनता है, स्त्रीलिंग में तवती और नपुंसक लिंग में तवत, लेकिन आपको तवान याद रखना है। ठीक, तवान याद रखना है। जैसे कहीं पर भी लिखा है चलितवान, बताइए चलितवान में यहाँ तवान है कि नहीं है? है। तो चलितवान में तवान है तो यह अतवतु प्रत्यय है। अगर चलित वती लिखा है तो बताइए तवती है कि नहीं है? है। तो यह अतवतु प्रत्यय का स्त्रीलिंग हो गया। ऐसे ही चलित वत लिखा है तो आप जान जाएंगे यहाँ पे तवत है, तो अतवतु प्रत्यय का ये नपुंसक लिंग हो जाएगा। ठीक है, ऐसे धावितवान, धावितवती, धावितवत हो जाएगा। तो ऐसे ही कोई रहे, जैसे यहाँ पे भ्रमितवान वान लिखा है, तो बस आपको देखना है तवान जहाँ पे है वह अतवतु प्रत्यय है। ठीक है, इसके बाद दोस्तों एक प्रत्यय आपका आता है जिसका नाम है तब्यत प्रत्यय। क्या नाम है? तब्यत प्रत्यय। इंपॉर्टेंट प्रत्यय है जिसका नाम है तब्यत प्रत्यय। देखिए तब्यत प्रत्यय जो आपका है इसमें शेष जो बचने वाली कहानी है, यहाँ पे देखिए तब्य लिखा है, तो यही तब्य जो है लास्ट में क्या होता है? बचता है। तब्य या तब्या या तब्यम बचता है। ठीक, तो आपको याद रखना है, जैसे चल धातु है तो हो जाएगा चली, फिर बचेगा शेष क्या? तब्य, चलितव्य। तब्य कहीं पे लिखा है तो आप जान जाएंगे तब्यत प्रत्यय है। चली तब्या लिखा है तो आप जान जाएंगे स्त्रीलिंग हो गया। ऐसे ही चली तब्यम लिखा है तो आप जान जाएंगे क्या हो गया? नपुंसक लिंग हो गया। ठीक है, तो आ, आपको जानना है कि तब्यह कहीं पे लिखा है या तब्या कहीं पे लिखा है या तब्यम कहीं पे लिखा है, तो वह आपका कौन सा प्रत्यय हो जाएगा? तब्यत प्रत्यय हो जाएगा। अगले प्रत्यय का नाम दोस्तों क्या है? अगला प्रत्यय जो आपका है उसे आप कहेंगे सानच प्रत्यय। क्या कहेंगे? सानच प्रत्यय। देखिए जो सानच प्रत्यय है इसको कैसे याद करेंगे? सानच मानह याद कर लेंगे, सानच मानह याद कर लेंगे। एक से पूरा कि सानच मानह याद कर लीजिए, या ना के जगह कभी कभी क्या आएगा? अड़ा आएगा, या माड़ा याद कर लीजिए। यानी कि यह ऐसा प्रत्यय है जिसके अंत में क्या बचेगा? मानह या माड़ह बचेगा। क्या बचेगा? मानह या माड़ह बचेगा। ठीक है, तो उदाहरण देखते हैं। जैसे कहीं पे लिखा है सेवा मानह, तो सेवा मानह में आप अंतिम में देख रहे हैं क्या आया है? मानह। तो आप समझ जाएंगे, बस करिए यह कौन सा प्रत्यय है? सानच प्रत्यय। अगर कहीं पे लिखा है यजमानह, तो आप समझ जाएंगे कि यहाँ पे कौन सा प्रत्यय है? सानच प्रत्यय। अगर कहीं पे लिखा है बीक्षमाणः, कहीं पर लिखा है बीच माड़ह, तो आप अंतिम में देखेंगे माड़ह लिखा है, इसका मतलब यहाँ पे कौन सा प्रत्यय है? सानच प्रत्यय। विच्छमाड़ह में सानच प्रत्यय है। ऐसे कहीं पे वर्धमानः लिखा है, वर्धमानः लिखा है, तो वर्धमानः में भी मान मानः प्रत्यय है। ठीक है। इसके बाद दोस्तों आपको देखना है एक मतुप प्रत्यय होता है। कौन सा प्रत्यय होता है? मतुप प्रत्यय। अगले प्रत्यय का नाम है मतुप प्रत्यय। म तु प प्रत्यय बहुत इंपॉर्टेंट प्रत्यय है। मतुप प्रत्यय में आपको क्या बचेगा? वत बचेगा, वान बचेगा या वती बचेगा। बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे पहला उदाहरण हम लोग देखते हैं, अगर धन में मतुप लगाए तो हो गया धनवत, धन तो हो जाएगा, बचेगा क्या? वत, धनवत या धनवान या धनवती। एक आपका हो गया, ये आपका पुल्लिंग, ये आपका स्त्रीलिंग और ये आपका जो हो गया यह हो गया नपुंसकलिंग। ठीक है। ऐसे ही फलवत, फलवान और फलवती। ठीक। तो यहाँ पे दोस्तों देखिए आपके एग्जाम में जो भी आया है ये वान वाला आया है। ठीक है, CTET में वान वाला आता है। जैसे पूछा धनवान में कौन सा प्रत्यय लगा है, आपको बता देना है मतुप प्रत्यय लगा है। अगर वत वाला भी आ गया तब भी आप समझ लीजिए कि भाई मतुप लगा है, वती वाला भी आ गया तब भी आप बता दीजिए कि मतुप लगा है। यहाँ पे कोई दिक्कत आपको होना नहीं चाहिए। ठीक है। इसके अलावा दोस्तों देखिए एक प्रत्यय होता है ल्यूट प्रत्यय। ल्यूट प्रत्यय कौन सा प्रत्यय? ल्यूट प्रत्यय।
ल्यूट प्रत्यय में आपका जो शेष बचने की सिस्टम है वो है नम। या तो नम बचता है या तो ड़म बचता है, क्योंकि ना के जगह पे अड़ा आ सकता है। ठीक है, जैसे कहीं पे लिखा है पठनम, क्या लिखा है? पठनम, तो यहाँ पे देखिए नम बचा, आप जान जाएंगे ल्यूट प्रत्यय। अगर कहीं पे लिखा है क्रय ड़म, तो यहाँ पे क्या बचा? ड़म बचा, तो आप जान जाएंगे कि यहाँ पे कौन सा प्रत्यय है, ल्यूट प्रत्यय है। ठीक है, ऐसे ही एक प्रत्यय होता है जिसका नाम भवत प्रत्यय होता है, भवत प्रत्यय। और भवत प्रत्यय में आपको दिखाई दे रहा है कि अंतिम में क्या बचेगा? त बचेगा। जैसे जैसे कहीं पर भी लिख दिया गच्छत, तो गच्छत में यहाँ पे त बच रहा है तो भवत प्रत्यय हो जाता है। कहीं पे लिख दिया पश्यत, तो पश्यत में यहाँ पे त बच रहा है तो भवत प्रत्यय हो जाएगा। कहीं पे लिख दिया पीवत, पीवत, यहाँ पे त बच रहा है तो कौन सा प्रत्यय हो जाएगा? आपका भवत प्रत्यय हो जाएगा। ठीक है, और दोस्तों एक और प्रत्यय होता है जिसका नाम होता है आधा अड़ा, उसके बाद व और ल। ठीक है, यह प्रत्यय जो है इसमें आपको देखना है कि लास्ट में क्या बचता है। लास्ट में इसमें कह बचता है। जैसे कहीं पे लिख दिया नायक, ठीक है, कहीं पे लिख दिया कारकः, बहुत इंपॉर्टेंट है, कारकम में पूछता है कारकः में कौन सा प्रत्यय है, तो आप बता देंगे लुड़ प्रत्यय, लुल प्रत्यय है। अगर कहीं पे पूछ लिया दर्शकः में कौन सा प्रत्यय है, तो देखिए सब में कह कह बच रहा है तो उल प्रत्यय है। ठीक है, इस तरीके से आपको याद रखना है, ये सारे प्रत्यय बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। और <clears throat> कहीं पे अनियर, अनियर जो है एक प्रत्यय है। अनियर प्रत्यय में आपको अंतिम में मिलता है अनीय। क्या मिलता है? अनीय, अनिया या अनियम। जैसे अगर आपको मिल गया लेखनीय, तो देखिए अनीय, तो तुरंत आप बता देंगे कौन सा प्रत्यय, अनियर प्रत्यय। ऐसे लेखनीया तो अनिया हो गया, ऐसे लेख नियम तो अनियम हो गया, तो अनियर प्रत्यय हो जाएगा। ठीक है, और ऐसा कोई प्रत्यय नहीं बच रहा है जिससे क्वेश्चन आया हो और हमने आपको बताया ना हो। यह इतना समय तो तब लगा जब बिना नियम के बताए गए। अगर नियम से प्रत्यय को आपको पढ़ना है तो क्लास में ज़रूर पढ़िएगा। कम से कम आपको प्रत्यय आठ से दस दिन में आपको इतने बेहतरीन तरीके से पढ़ाया जाएगा, नियमबद्ध तरीके से, कि आपको कभी भी प्रत्यय को करने में कोई भी समस्या नहीं आएगी। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।